सो कंपैरिजन के लिए हमने पहला सेलेक्ट किया हुआ है क्वांट का फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड, दूसरा है पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप एंड थर्ड हमारा बेंचमार्क होने वाला है। अगर आप देखोगे तो जो ग्रीन है उसके अंदर आपको क्वांट देखने को मिलेगा, पर्पल के अंदर पराग पारिख एंड जो येलो है उसमें आपको बेंचमार्क देखने को मिल रहा है। अगर आप देखोगे लास्ट पांच साल के अंदर, क्योंकि हमने पांच साल यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है, तो पांच साल के अंदर 32% के सीएजीआर से रिटर्न बना करके दिए क्वांट ने, वहीं पे 24% के सीएजीआर से रिटर्न बना करके दिए पराग पारिख ने। तो दोनों के दोनों जो म्यूचुअल फंड है उन्होंने अपने बेंचमार्क को बीट करा हुआ है, लेकिन इस समय पे अगर हम पांच साल पर्सपेक्टिव से जाएं तो क्वांट ने पराग पारिख को बीट करा है। अगर हम यहीं पे तीन साल को सेलेक्ट करें तो तीन साल के अंदर भी देखोगे दोनों के दोनों जो म्यूचुअल फंड है उसने अपने बेंचमार्क को तो बीट किया हुआ है, लेकिन करीब करीब ग्यारह परसेंट के आसपास जो क्वांट है वो ज्यादा रिटर्न दे रहा है पराग पारिख से। तो अगर आप देखोगे तीन साल के अंदर भी दोनों म्यूचुअल फंड में से जो क्वांट है वो बीट कर रहा है पराग पारिख को। अगर हम एक साल के रिटर्न्स की बात करें तो यहाँ पे हमने एक साल सेलेक्ट किया हुआ है। एक साल के अंदर भी आप देख सकते हो दोनों म्यूचुअल फंड अपने बेंचमार्क को बीट करा हुआ है, लेकिन जो क्वांट का म्यूचुअल फंड है उसने अभी भी काफी हाई मार्जिन से पराग पारिख के म्यूचुअल फंड को बीट करा हुआ है। तो मोटे मोटे तौर पे अगर आप सिर्फ और सिर्फ रिटर्न पर्सपेक्टिव से दोनों म्यूचुअल फंड को कंपेयर करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे क्वांट आपको साफ साफ जीतता हुआ देखने को मिलने वाला है। वहीं पे अगर हम कुछ बात करें कि भाई रोलिंग रिटर्न्स दिखाओ, रोलिंग रिटर्न्स कैसे हो रहे हैं, क्योंकि ज्यादातर लोगों को वो ज्यादा पसंद आते हैं, तो यहाँ पे मैंने दोनों के दोनों जो म्यूचुअल फंड है उनके रोलिंग रिटर्न्स को कंपेयर करा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो दस साल, सात साल और पांच साल को हमने आराम से कंपेयर करा हुआ है। तो मोटे मोटे तौर पर अगर हम बेंचमार्क से बात रिलेट करें तो बेंचमार्क से तो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड ने काफी अच्छे शानदार रिटर्न निकाल करके दिए हैं। वहीं पे अगर आप पांच साल से ज्यादा की बात करोगे तो पराग पारिख जीतता है। उसके बाद अगर आप पांच साल की बात करोगे या पांच साल, तीन साल, एक साल में तो क्वांट जीतता है। और क्वांट पांच साल से पुराने में क्यों नहीं जीता, मतलब दस साल में कंपेयर करोगे तो क्यों नहीं जीता, बिकॉज जो क्वांट का म्यूचुअल फंड है वो एज अ क्वांट नाम के अंदर ही पांच साल पहले है, इससे पहले ये एस्कॉट था, क्वांट ने एक्वायर किया है एस्कॉट म्यूचुअल फंड को। तो जो Quant as a brand, as a mutual fund आया है वो सिर्फ और सिर्फ पांच साल पुराना है। तो पांच साल पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो क्वांट ने हर साल बीट करा है पराग पारिख को। वहीं पे अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो आप देख सकते हो जो फंड साइज है और एज पर जो करंट डेट इसके अंदर दिख रही है थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन की, जो क्वांट का फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड है वो लार्ज कैप में सिर्फ और सिर्फ थर्टी नाइन परसेंट के हिसाब से जा रहा है। जो स्मॉल कैप है उसके अंदर thirty four point seven percent डाला हुआ है। वहीं पे जो मिड कैप है, मिड कैप के अंदर थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास का डिस्ट्रीब्यूशन दिख रहा है। तो ओवरऑल तरीके से काफी अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन है। फाइनेंशियल सर्विसेज और बेसिक मटेरियल इनके जो टॉप टू सेक्टर्स है वो देखने को मिल रहे हैं। वहीं पे अगर हम थर्टी फर्स्ट जैन के हिसाब से जाएं पराग पारिख के अंदर तो सेवेंटी टू परसेंट के आसपास जो इनका पैसा है वो डाला हुआ इन्होंने लार्ज कैप के अंदर, स्मॉल कैप पे एट पॉइंट थ्री परसेंट और मिड कैप के अंदर सेवन परसेंट के आसपास पराग पारिख ने डाला हुआ है। और यहाँ पे भी जो दो मेजर सेक्टर देखने को मिल रहा है वो है फाइनेंशियल और टेक सेक्टर देखने को मिल रहा है। मोटे मोटे तौर से अगर हम इससे ही डिवाइड करने की कोशिश करें तो जो क्वांट का म्यूचुअल फंड है वो थोड़ा सा ज्यादा रिस्की बेट लेने की कोशिश कर रहा है। लार्ज और स्मॉल कैप पे एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन क्रिएट किया है इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में।
वहीं पे जो Parag Parikh का जो म्यूचुअल फंड है फ्लेक्सी कैप का, वो लार्ज कैप में थोड़ा सा ज्यादा बुलिश है। करंट सिचुएशन के हिसाब से लार्ज कैप में बुलिश होने के फायदे भी है, बिकॉज लो रिस्क के साथ एक अच्छा रिटर्न वहां पे निकालने की कोशिश की जा रही है। तो मोटे मोटे तौर से अगर किसी को मिड कैप कैटेगरी का या थोड़ा सा ज्यादा रिस्की म्यूचुअल फंड चाहिए फ्लेक्सी कैप में, तो क्वांट एक अच्छा है। वहीं पे किसी को थोड़ा सेफर साइड टाइप का म्यूचुअल फंड चाहिए और एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो चाहिए जो कि इंडियन और यूएस में भी इन्वेस्ट करे, उस केस के अंदर Parag Parikh अभी के लिए हमें अच्छा दिख रहा है। अब फंड के रिटेल के अंदर आपको देखने को मिलेगा जो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड है वो वेरी हाई रिस्क के साथ आ रहे हैं। वहीं पे मिनिमम एसआईपी दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड में हजार रुपए के आसपास होगी, तो मतलब कम से कम हजार रुपए तो डालने ही पड़ेंगे। Expense ratio almost similar level का, तो एक्सपेंस रेशियो में कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। अगर आप देखोगे एनएवी, तो एनएवी इतनी कुछ मैटर करती नहीं है, ये मैंने काफी बार बताया, तो आप मुझे जरूर बताना कमेंट में क्यों, ताकि हमें भी पता चले आपको सीख रहे हो हर इस एक वीडियो से। जो fund as a fund start हुआ था 2013 के अंदर हुआ था क्वांट का फ्लेक्सी कैप फंड। वहीं पे जो फ्लेक्सी कैप फंड शुरू हुआ था Parag Parikh का, वो भी 2013 में हुआ था। अगर हम फंड साइज की भी बात करें तो फंड साइज साढ़े तीन हजार करोड़ के आसपास है क्वांट का। वहीं पे जो Parag Parikh है वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर म्यूचुअल फंड है, आपको पता ही फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के अंदर, तो इससे काफी काफी ज्यादा बड़ा है, पचपन हजार करोड़ के आसपास का फंड साइज आपको Parag Parikh का देखने को मिल रहा है। वहीं पर अगर हम एग्जिट लोड की बात करें तो फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे क्वांट के अंदर बहुत ज्यादा मिलती है, क्योंकि भाई पंद्रह दिन आपने इन्वेस्ट किया, निकल जाओ, एग्जिट लोड नहीं लगेगा। वहीं पे जो हमारा Parag Parikh है वहां पे आपको करीब करीब दो साल के आसपास होल्ड करना पड़ेगा, दो साल तक आपको इन्वेस्टेड रहना पड़ेगा, अदरवाइज आपका एक परसेंट के आसपास का एग्जिट लोड Parag Parikh में लग जाएगा। वहीं पे अगर हम कुछ प्रो एंड कॉन्स की बात करें दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड की, तो कंसिस्टेंसी एक साल, पांच साल और दस साल के अंदर क्वांट में भी देखने को मिल रही है और Parag Parikh में भी सेम ही चीज देखने को मिल रही है। अगर हम अल्फा की बात करें तो अल्फा 12 के आसपास का देखने को मिलता है क्वांट में और 7 के आसपास का अल्फा आपको देखने को मिलता है Parag Parikh में। मतलब ग्रोथ अगर किसी की बात की जाए दोनों में से कंपैरिजन अल्फा के हिसाब से क्वांट की होनी चाहिए। मतलब अगर मार्केट 10% बढ़ेगा तो जो फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड है वो करीब करीब 22 से 23% के आसपास बढ़ता हुआ दिखेगा। तो इसी से हम अल्फा कैलकुलेट करते हैं मोटे मोटे तौर पे। वहीं पे अगर हम एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो 0.68 का एक्सपेंस रेशियो क्वांट का है जो हमने ऑलरेडी देखा है, और 0.56 का आ गया हमारे Parag Parikh का। जो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड है वो कुछ भी एक नेगेटिव पॉइंट्स के साथ नहीं आते, कंसिस्टेंसी है दोनों के दोनों में और ग्रोथ भी दोनों में काफी अच्छी दिखती है। अगर हम टॉप के अंदर देखने की कोशिश करें 27%, 31% का कॉन्सेंट्रेशन आपको टॉप के 5 स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। टॉप 20 स्टॉक्स के अंदर 65% और 79% के साथ Parag Parikh जीतता है, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन Parag Parikh के पोर्टफोलियो में अच्छा है। अगर हम पीई की बात करें तो दोनों के दोनों काफी हद तक रीजनेबल पीई के आसपास आपको देखने को मिल रहे हैं, ऐसे कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीजें नहीं हो रही हैं। वहीं पे अगर हम पीबी की बात भी करें तो दोनों में सिमिलर लेवल का देखने को मिल रहा है। टर्नओवर रेशियो जहां Parag Parikh का 30 है, हमें पता है जो क्वांट का टर्नओवर रेशियो वो करीब करीब 80-85 के आसपास दिख रहा है, मतलब पोर्टफोलियो चर्निंग कैपेबिलिटी इस समय पे क्वांट के पास थोड़ी सी ज्यादा है। अगर हम इक्विटी की बात करें तो पैसा पूरा ऊपर जो इक्विटी में लगा हुआ है वो 95.1% के आसपास लगा हुआ है।
वहीं पे पैसा जो पूरा पूरा इक्विटी के अंदर Parag Parikh में लगा हुआ है वो 86.9 के आसपास लगा हुआ है। थोड़ा पैसा इन्होंने बॉन्ड के अंदर भी लगाया हुआ है, थोड़ा पैसा इन्होंने बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट्स में भी लगाया हुआ है, इसलिए आपको यहाँ पे ये थोड़ा सा कम पैसा इक्विटी साइड में देखने को मिल रहा है। कैश की बात करें तो जीरो माइनस जीरो पॉइंट परसेंट के आसपास कैश क्वांट के पास है, जीरो पॉइंट टू परसेंट के आसपास जो कैश होल्ड करा Parag Parikh है। तो आपको पता है लिक्विडिटी इशू नहीं होगी बिकॉज कंपनी साइज में ज्यादा है, तो कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ये अपने स्टॉक्स को बेच करके आपको पैसा दे सकते हो, तो लिक्विडिटी इशू नहीं होगी। इन्होंने कैश डेफिनेटली होल्ड नहीं करा हुआ है, लेकिन लार्ज कैप कैटेगरी में मेनली इन्वेस्टिंग है इनका ट्वेंटी थर्टी परसेंट के आसपास, तो लिक्विडिटी इशू एटलीस्ट एक इन्वेस्टर को तो नहीं फेस करने को मिलने वाली। वहीं पे अगर हम टॉप टेन होल्डिंग की बात करें तो टॉप टेन होल्डिंग के अंदर क्वांट के अंदर आपको रिलायंस देखने को मिलेगा, अदानी पावर देखने को मिलेगा, housing urban development corporation, Jio देखने को मिलेगा, ब्रिटानिया देखने को मिलेगा, और इसी तरीके के स्टॉक आपको Parag Parikh में भी देखने को मिलेंगे, जैसे एचडीएफसी बैंक हो गया, बजाज होल्डिंग हो गया, पावर ग्रिड हो गया, एचएफसीएल, एचसीएल हो गया, कोल इंडिया हो गया, मारुति सुजुकी हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, और इसी तरीके के स्टेबल स्टॉक मतलब डिफेंसिव स्टॉक, बहुत ज्यादा वॉलेटाइल नहीं है, बहुत ज्यादा मार्केट कंडीशन से इंपैक्टेड नहीं होने वाले, इस तरह पर थोड़े से अंडर वैल्यूड स्टॉक Parag Parikh ने अपने पोर्टफोलियो में रखा हुआ है। इसको मैं conclude end of the video करने वाला हूं, तो वो सेक्शन जरूरी हो जाता है आपके लिए। वहीं पे कुछ रिस्क मेजर्स की बात कर लें तो अगर आप स्टैंडर्ड डिवीजन देखोगे तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिवीजन किसका ज्यादा अच्छा है, क्वांट का थोड़ा ज्यादा अच्छा दिख रहा है। शार्पन रेशियो ऑलमोस्ट दोनों का सेम ही लेवल का देखने को मिल रहा है। बीटा मतलब जो कम वॉलेटाइल है, Parag Parikh कम वॉलेटाइल है अपने कैटेगरी के हिसाब से, लेकिन जो क्वांट है वो वॉलेटाइल थोड़ा सा ज्यादा है। शॉर्ट एंड रेशियो यहाँ पे क्वांट का अच्छा दिख रहा है, वहीं पे जो पराग है, Parag Parikh है, उसका शॉर्ट एंड रेशियो एक डिसेंट लेवल पे कुछ खास नहीं है। अल्फा की बात करा जाए तो अल्फा में तो क्वांट एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बीट कर रहा है हमारे Parag Parikh mutual fund को। तो रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों म्यूचुअल फंड काफी ज्यादा अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा ज्यादा रिस्क आपको क्वांट देखता हुआ दिख रहा है, और वहीं पे जो Parag Parikh है वो कहीं ना कहीं थोड़ा स्टेबिलिटी लाने की कोशिश कर रहा है अपने पोर्टफोलियो में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि क्वांट कोई बहुत ही बेकार म्यूचुअल फंड बहुत ही ज्यादा रिस्क ले रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है। इसको मैं कंक्लूजन वाले सेक्शन में बताऊंगा क्यों। अगर आगे जाकर के देखें कि भाई दोनों के दोनों फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड मेरे पोर्टफोलियो में है तो कितना ओवरलैपिंग देखने को मिलेगी, वन परसेंट की ओवरलैपिंग है दोनों म्यूचुअल फंड में, मतलब सिर्फ और सिर्फ तीन ऐसे स्टॉक हैं जो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड में दिखते हैं। Other than that thirty nine unique stock आपको क्वांट के फ्लेक्सी कैप फंड में देखने को मिलेंगे और थर्टी नाइन ही यूनिक स्टॉक Parag Parikh के फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड में दिखेंगे। तो ये डेटा तो हमने देख लिया जो कि आपको इस समय पे ऑनलाइन भी देखने को मिलेगा और जो हमने अलग-अलग वेबसाइट से कंपेयर करके निकालने की कोशिश करी है, जिससे आपको एटलीस्ट सारी की सारी पिक्चर क्लियर हो जाए। अब बात करते हैं कंक्लूजन और दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड के बारे में मेरा क्या ओपिनियन है वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज शुरुआत के, सबसे पहले शुरुआत करते हैं क्वांट के म्यूचुअल फंड से। क्वांट का म्यूचुअल फंड का जो एयूएम है मतलब एसेट अंडर मैनेजमेंट, वो बहुत ही ज्यादा छोटा है। अगर मैं कंपेयर करूंगा Parag Parikh से तो वहां पे ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, तो जो चर्निंग क्वांट की एक मेन की हाईलाइट है वो इस समय पे काफी अच्छी हो पा रही है। सेकंड चीज, अगर किसी भी इंसान को थोड़ा सा ज्यादा रिस्की पोर्टफोलियो चाहिए जहां पे स्मॉल कैप के अंदर होल्डिंग ज्यादा हो लेकिन उसके बावजूद जो फंड मैनेजर फंड मैनेजर है उसके पास ऑप्शन हो कि भाई आप अपने हिसाब से चेंज कर लो, तो उस इंसान को क्वांट के साइड जाना चाहिए। मतलब जो रिस्क ले सकता है, जिसको ट्रस्ट दिखाना है अगर किसी फंड मैनेजर की साइड कि भाई वो रिस्क लेगा तो निकाल लाएगा रिटर्न, तो क्वांट उस तरीके का एक म्यूचुअल फंड है।
इसी के साथ साथ जो क्वांट की होल्डिंग है इस समय पे वो लार्ज कैप की अच्छी कंपनियों में डेफिनेटली है, लेकिन एक ग्रोथ सेक्टर वाली कंपनियों में है, तो यहाँ पे इसी वजह से आपको ग्रोथ भी देखने को मिल रही है, जो कि एक बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। इसी के साथ साथ जो क्वांट है उसने हैवी मार्जिन से बीट करा है Parag Parikh को, किसी किसी केस में 10% से और किसी किसी केस में तो 20% से भी बीट करा हुआ है। इसका मतलब अल्फा बहुत ज्यादा अच्छा जो कि इसमें हमने देखा भी है। सेकंड बात की जाए Parag Parikh की, तो Parag Parikh एक बहुत ही वेल नोन ब्रांड से आता है, उसका फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड बहुत ज्यादा पॉपुलर भी है, तो एक ब्रांड वैल्यू इसके साथ आपको देखने को मिल रही है, जो कि ऐसा नहीं है क्वांट में नहीं है, क्वांट में भी है, लेकिन Parag Parikh flexi cap mutual fund की ब्रांड वैल्यू बहुत ही अलग लेवल पर है। वहीं पर अगर हम बात करें कि जो इसका एयूएम है काफी ज्यादा बड़ा है, मतलब 1-2% के आसपास आपको देखने को मिलेगा क्वांट का, तो भाई इसका एक्स्ट्राऑर्डिनरी बड़ा एयूएम है, तो इसी वजह से चर्निंग वर्निंग तो नहीं मिलती। लेकिन यहीं पे एक बेनिफिट आपको जो Parag Parikh के साथ देखने को मिलता है वो है कि ग्लोबल डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलते हैं, मतलब ग्लोबल लेवल पे पोर्टफोलियो ये अपना क्रिएट करते हैं, मतलब यूएस की कंपनी में भी इन्वेस्ट करते हैं, इंडिया में तो करते ही हैं, ग्रोथ सेक्टर में मेनली इन्वेस्ट करते हैं। अभी अगर आप अभी के रिटर्न्स के हिसाब से देखोगे तो Parag Parikh ने अंडर परफॉर्म करा है डेफिनेटली क्वांट को, लेकिन जो इनका पोर्टफोलियो इन्होंने डिजाइन किया उसको बहुत ज्यादा चेंज नहीं करते। और अगर हम ये भी मान लें कि बहुत ज्यादा चेंज नहीं करेंगे और इसी पोर्टफोलियो के साथ आगे जाएंगे, तो मुझे लगता है आने वाले टाइम जो है Parag Parikh के लिए अच्छा हो सकता है, because यहाँ पे finance सेक्टर इस समय पे चल रही, चल नहीं रहा है और क्वांट, Parag Parikh के जो म्यूचुअल फंड है उसके अंदर पूरा पूरा जो सेक्टर उन्होंने टॉप होल्डिंग पकड़ी हुई है वो है finance सेक्टर इंडिया का। तो मेरे हिसाब से काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है Parag Parikh में आने वाले टाइम पे। सो मोटे मोटे तौर पे बात करें कि भाई कौन सा म्यूचुअल फंड जीता, किसके अंदर ज्यादा अच्छी चीज है, मेरे हिसाब से दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड विनर है। लेकिन जो मेन चीज जो ज्यादातर लोग देखना पसंद करते हैं कि भाई रिटर्न्स किसके बने, रिस्क ज्यादा लेकर के भी, तो वो डेफिनेटली यहाँ पे क्वांट ने बनाए हैं। तो रिटर्न वाइज अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे क्वांट जीतता है। रिस्क एडजस्टेड रिटर्न की बात करूं मैं तो भी यहाँ पे क्वांट जीतता है, because quant flexi cap mutual fund इतना ज्यादा रिस्क ले नहीं रहा। लेकिन अगर कोई ऐसा इन्वेस्टर है जो चाहता है उसका पैसा लार्ज कैप में थोड़ा सा ज्यादा जाए, उसी के साथ साथ डाइवर्सिफाई हो जाए, तो उसके लिए Parag Parikh भी अच्छा है। सो मोटे मोटे तौर पे आज का जो विनर है वो है quant flexi cap mutual fund. लेकिन ऐसा नहीं Parag Parikh बेकार है, Parag Parikh भी बहुत ही तगड़ा म्यूचुअल फंड है, लेकिन दोनों का investment strategy अलग हो सकती है कि किसको कैसा चाहिए। ज्यादा रिस्क लेकर के ज्यादा रिटर्न चाहिए क्वांट अच्छा ऑप्शन है, कम रिस्क लेकर के रिस्क एडजस्टेड रिटर्न थोड़ा सा ज्यादा चाहिए तो Parag Parikh अच्छा हो सकता है। इसी के साथ साथ Parag Parikh में ग्लोबल लेवल की कंपनियां भी देखने को मिलती है, तो वो एक एज आपको डेफिनेटली मिलता है Parag Parikh के म्यूचुअल फंड में। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। दोनों म्यूचुअल फंड बहुत अच्छे हैं, दोनों में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो डेफिनेटली कर सकते हो, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, एटलीस्ट मेरी साइड से। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.